Oxford जिसी दे जुड़ गए हैं हमारे साथ, Dr. Amir, आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज तक पर मेरा सबसे पहला सवाल आप से यही कि लगातार करोना संक्रमन को लेकर हम एक learning curve पर हैं कुछ चीजें facts हैं, कुछ चीजें myths हैं और कुछ चीजें इसके बीच assumption के तौर पर हैं और ऐसा एक assumption है तीसी लहर को लेकर भारत में कि यह लहर सबसे ज़्यादा बच्चों को प्रभावित कर सकती है इसमें कितना fact है, कितना myth है, किस नजरिये से आप इसको देखते हैं Thank you, आपने बिल्कुल सही कही बात कि इसमें कुछ fact है, कुछ myth है और कुछ लोगों की चिंताएं हैं और जो की वाजिब हैं, क्योंकि हम लोगों ने इतना बुरा सा अंक्रमन देखा है इस समय सेकंड वेव में जाहिर सी बात है कि आपको थोड़ी आगे की चिंता जरूर होगी लेकिन जो मौजुदा है उसको देख लेते हैं पहले, उसी से हम थोड़ा अंताजा लगा लेगी देखिए जिसे चरम सीमा पे जब ये वाइरस था, सेकंड वेव पे तो उस समय करीब तीन लाग केसिस मान लीजे थे तो ऐसा नहीं था कि बच्चे उससे वंचित से बच्चे भी इंफेक्टेड थे लेकिन हम उनको जादा टेस्ट नहीं कर रहे थे, इस समय फोकस था एड़र्ट्स पे तो अगर जो आप बच्चे को भी टेस्ट करते हैं और आप पूछ लीजे पीडेट्रिशन्स को और घर में जो लोगे मेरी अपनी सिस्टर के दो बच्चे आप तो उनको भी कोरोना तो हुआ ही था लेकिन उस में से पूछना यह है कि कितने लोग असल में बिमार इतने पड़े कि उनको दवा की जरूत पड़ी या इतने कि उनको हॉस्पिटल में एडमिशन वोगा तो उसका जवाब होगा कि बहुत ही कम अगर जो आप भारत में भी देख लें और यूके यूएस से हर जगा देख लें तो जो बच्चे हैं वो जादा तर स्पेर्ड हैं अब चाहे वो पहला वाला वेरियंट हो चाहे दूसरा हो चाहे तीसरा हो तीनों में एक चीज़ बड़ी कंसिस्टेंट है कि बच्चों पे सक्रमंट बिलकुल भार है तीसरी वेव है कि आज हमने जो हैं जो है जो रिस्टृक्षन से उनको खोल दिए अगर जो हम खोलते हैं तो नंबर बढ़ेंगे क्या मुस को तीसरी वेव कहीं हो सकता है कि थोड़े दूनों में जो है किस पर बढ़ने शूरू हुझा है ।ौधे दूसरी चीज कि कोई येही वाइरस हो जो ज़्यादा पहले या जो नया वाइरस हो वो और फहले इसका कोई हमारे पास इस से नहीं है कि ये वाइरस जो है बच्चों को जादा इंफेक्ट करें ऐसा कहीं पर भी बिल्कूल प्रमानेत नहीं हो रहा तो मेरी आपके चैनल से जो किमाध्यम से एक जो मेसेज देना चाहूँगा पेरेंट्स को जो इस प्रोग्राम को शायद देख रहे होंगे कि आपके बच्चे अगर जो कोवेट से इंफेक्ट होते हैं तो उनका चांसिस की वो हस्पताल में एड्मिट हो और उनकी मौत हो जा है उसको आप थोड़ा कम कीजिए क्योंकि अब तक आंकड़े इसको दिखा नहीं रहें अचाहिए एक दूसरी बात में कहूंगा अगर जो चरम सीमा पे हमारे चरम सीमा मतलब यहने कि इतने सारे केसिस थे इसमें हमारे हस्पताल नी भरे मुझे इसमें थोड़ा से यह तो अगर जो हम बहुत सारे बच्चों के हस्पताल बनाना शुरू कर दें इस डर से कि इस अंक्रमन पहल रहा है और थर्डवे में अटक करेगा तो इसका तो कोई प्रमांड है नहीं तो उसको हमें जरा नाप्तोल कहीं करना चाहिए